नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आजकल हर कोई अपनी बुद्धिमानी लोगों के सामने साबित करना चाहता है, जिसके लिए वह तरह तरह के उपाय अपनाता है, अपना एटीट्यूड चेंज करता है, लेकिन वह दूसरों के सामने प्रभावी रूप से अपना इंप्रेशन नहीं जमा पाता है। लेकिन दोस्तों, आचार्य चाणक्य के अनुसार केवल बुद्धिमान मनुष्य में ये चार आदतें पाई जाती हैं। अगर आप खुद को बुद्धिमान साबित करना चाहते हैं तो आपके पास ये चार आदतें जरूर होनी चाहिए। आज के इस वीडियो में हम आपको आचार्य चाणक्य जी ने बताई हुई ऐसी चार बातों के बारे में बताने जा रहे हैं जो किसी भी बुद्धिमान व्यक्ति में पाई जाती हैं। दोस्तों, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप और भी जानकारी वाले वीडियो देख सकें। पहली आदत, कुछ भी बोलने से पहले सोचें। कई लोगों की आदत होती है कि वह धड़ाधड़ बोलते रहते हैं और उन्हें ये भी मालूम नहीं होता है कि वह क्या कर रहे हैं। ऐसी अवस्था में सामने वाले तुरंत समझ जाते हैं कि आप किस कैटेगरी के हैं। इसके विपरीत यदि आप कुछ भी बोलने से पहले सामने वाले की बात ठीक तरह से सुनते हैं और उसी के अनुरूप सटीक जवाब देते हैं तो इसका बहुत ही अच्छा प्रभाव पड़ेगा और सामने वाले आपकी इज्जत करेंगे। बातें करते वक्त सामने वाले को नीचा दिखाने की कोशिश ना करें। ऐसा करने पर आगे वाला मनुष्य आपका सम्मान करने की बजाय आपसे पीछा छुड़ाने की कोशिश करेगा। किसी की ज्यादा स्तुति भी ना करें और किसी का बात बात पर अपमान भी ना करें। दूसरी आदत है तर्कसंगत बात। दोस्तों, बिना तर्क के जीवन में कभी बात नहीं करनी चाहिए। ऐसा करने से आप आधारहीन व्यक्तित्व के धनी बन जाओगे। आप दूसरों के सामने जो भी बात रखें उसके पीछे उस बात की सत्यता को सिद्ध करना आपको आना चाहिए। बेसिर पैर की बातें ना करें। जिन विषयों में आपको जानकारी है उसी पर बोले। जानकारी ना हो तो चुप रहना ही बेहतर होता है। लेकिन जब आप तर्क से बात करना शुरू करोगे तो आपको जानकारी प्राप्त करने की आदत लग जाएगी और भविष्य में आप हर विषय पर तर्क से बात करने लगेंगे। तीसरी आदत है बोले कम सुने ज़्यादा। अगर आपको दूसरों के सामने अपनी बुद्धिमानी साबित करनी है तो कम से कम शब्द मुंह से निकालने चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा दूसरों की बातों को सुनना चाहिए ताकि आप उन सभी की मानसिकता का पता लगा सके और उसके अनुरूप जवाब दे सके। इससे उन लोगों की नज़रों में आप अधिक परिपक्व और बुद्धिमान साबित हो जाओगे। लेकिन अगर कोई बेमतलब की बातें ज़्यादा करता है तो उससे दूरी बनाते चले ताकि लोगों को आपके व्यक्तित्व का पता चले और भविष्य में आपसे मिलने के बाद वह व्यक्ति सोच समझकर ही बात करे। चौथी बात है पीठ पीछे बुराई ना करे। अक्सर हम लोगों को देखते हैं उन्हें दूसरों की उनके पीठ पीछे बुराई करना बहुत अच्छा लगता है। ऐसा करने में उनको आनंद मिलता है, लेकिन ऐसा करना सही नहीं है। अगर आप हमेशा किसी न किसी व्यक्ति की बुराई करते हैं तो सामने वाले व्यक्ति को आपकी मानसिकता का पता चल जाता है और वो आपके साथ निजी और महत्वपूर्ण बातें शेयर करना पसंद नहीं करता और आपसे दूरी बनाए रखता है। बुद्धिमान व्यक्ति केवल काम की बातें करता है और मूर्ख व्यक्ति अपना समय दूसरों की बुराई करने में गंवाता है। तो दोस्तों, ये थी वो चार आदतें जो केवल बुद्धिमान व्यक्ति में पाई जाती है। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद करता हूँ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप और भी जानकारी वाले वीडियो देख सके। धन्यवाद।